Endometriosis infertility का एक कॉमन कॉज है, एक स्पेशल कॉज है। यह मोस्टली प्रेजेंट करता है दर्द के साथ, पीरियड के समय दर्द, क्वाइटस के समय दर्द या infertility. माहवारी के समय दर्द रह रहा है तो आप विजिट करें और अपना Endometriosis से निदान पाएं। नमस्कार, मैं doctor Simi Kumari, fertility consultant no Nova IVF east Patna से। आज हम बात करेंगे Endometriosis के बारे में। Endometriosis infertility का एक कॉमन कॉज है, एक स्पेशल कॉज है। इसमें बेसिकली महिलाओं को माहवारी के समय में बहुत दर्द होता है या क्वाइटस के टाइम पे दर्द होता है। यह होता कैसे है, इसका कंप्लीट एनालिसिस नहीं है या अजम्पशन है कि यूट्रस के अंदर का जो एंडोमेट्रियल लाइनिंग है, जब वो टूट के बाहर आता है तो उसका कुछ कण फेलोपियन ट्यूब से अंदर एब्डोमेन में भी चला जाता है, पेल्विस में भी चला जाता है, जहां वो कण पेल्विस के अदर स्ट्रक्चर पे जाकर के चिपक जाता है। अब जैसा कि एंडोमेट्रियल एंडोमेट्रियल लाइनिंग का प्रॉपर्टी है, वैसे उसी तरह से वो कण भी हर माहवारी के समय में वहाँ से ब्लीडिंग होती है। जो यूट्रस से ब्लीडिंग होता है वो तो वजाइना के थ्रू बाहर आ जाता है, लेकिन एब्डोमेन में, पेल्विस में हो रहे ब्लीडिंग कहीं एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है, जिससे कि वहाँ के आसपास के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो एक दूसरे से चिपक जाते हैं। जो रिप्रोडक्टिव एनाटॉमी है वो डिस्टर्ब हो जाता है, कंसीव करने में मुश्किल होती है। यह मोस्टली प्रेजेंट करता है, इसमें हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, एग की क्वालिटी ख़राब हो जाती है, इम्प्लांटेशन का भी इश्यू रहता है। यह मोस्टली प्रेजेंट करता है दर्द के साथ, पीरियड के समय दर्द, क्वाइटस के समय दर्द या infertility. इससे घबराने की जरूरत नहीं, इससे निजात पाया जा सकता है अगर आप समय रहते infertility क्लिनिक में जाते हैं, फर्टिलिटी कंसल्टेंट से अपना क्लिनिकल इवैल्यूएशन के बाद अपने लेवल ऑफ Endometriosis को, को समझ पाते हैं, मतलब सीवियरिटी क्या है, माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है, समझ पाते हैं तो आप प्रेगनेंसी अचीव कर सकते हैं। माइल्ड केस में बेसिकली आईयूआई से जो सिंपल तकनीक है उससे भी अचीव किया जा सकता है। मॉडरेट और सीवियर में आईवीएफ तक का सहारा लेना पड़ सकता है, लेकिन डरने की जरूरत नहीं। Consult your fertility consultant at within time with the feature of if you, अगर आप कोशिश कर रहे हैं प्रेगनेंसी का और कर, कर नहीं पा रहे हैं, माहवारी के समय दर्द रह रहा है, तो आप विजिट करें और अपना Endometriosis से निदान पाएँ और प्रेगनेंसी अचीव करें।